नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel BCS BASIC PHYSICS में। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कक्षा 11 का टॉपिक, हम law of motion जो एनसीईआरटी की पाठ्य पुस्तक है उस चैप्टर में चल रहे हैं। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि एक घर्षणहीन घिरनी है और उससे गुजरने वाली डोरी से दो गुटके जुड़े हुए हैं, तो उनकी गति का अध्ययन हम करने वाले हैं। दोस्तों जो गुटके हैं उनका एक्सेलरेशन हम ज्ञात करेंगे, साथ में डोरी के अंदर जो तनाव उत्पन्न होता है उसकी भी यहाँ पर चर्चा करने वाले हैं। देखिए जो टॉपिक है उसको पहले समझेंगे। ये हमारे पास में एक घिरनी है, घिरनी के ऊपर से यहाँ से ये घूमने के लिए स्वतंत्र है। यहाँ से हमने इसको एक दृढ़ आधार से कनेक्ट कर रखा है, घूमने के लिए ये स्वतंत्र है। आप इस घिरनी को यहाँ से एक डोरी की सहायता से भी लटका सकते हैं। दोस्तों यहाँ तक ये इस तरीके से बंधी हुई है और ये एक डोरी है, ऐसे भी ले सकते हैं। इसके अलावा इसको एक दृढ़ आधार से सीधा भी कनेक्ट कर सकते हैं। इस डोरी से, इस घिरनी से होकर गुजरने वाली डोरी, ये एक वर्ताकार भाग होता है जिसके ऊपर एक खांचेदार नाली बनी होती है जिससे डोरी या रस्सी गुजर रही है। यहाँ पर हमने जो रस्सी है या डोरी है वो द्रव्यमानहीन मानी है, अवितन्य मानी है, और इससे दोनों तरफ से हमने दो पिंड लटका दिए हैं। एक पिंड का जो द्रव्यमान है वो है m1, दूसरे पिंड का जो द्रव्यमान है वो है m2। ये हमारे को व्यवस्था दी हुई है दोस्तों, एक बार इसको समझ लेंगे कि हमारे को ये बताया गया है, दिया गया है कि एक घिरनी है, घर्षणहीन घिरनी है। जब ये घूमती है तो इसके और इस घिरनी के बीच में कोई घर्षण काम नहीं कर रहा, और जब ये रस्सी इसके ऊपर से फिसलती है, जब दोनों में से किसी एक द्रव्यमान का मान ज्यादा लेकर चलेंगे तो ये जो रस्सी है अधिक द्रव्यमान की ओर गति करेगी, ये घूमेगी। घिरनी घूमती है तो ये रस्सी और घिरनी के बीच में भी जो घर्षण है उसको हमने नगण्य लेकर चलना है। घर्षणहीन घिरनी हमने इसको कहा है। तो दोस्तों इस के दौरान हम ये कंसीडर कर लेते हैं कि m2 बड़ा है m1 से, तो इसका द्रव्यमान ज्यादा होने की वजह से ये नीचे आएगा, ये ऊपर जाएगा। पूरी व्यवस्था के अंदर जो एक्सेलरेशन क्रिएट होता है उसकी वैल्यू हम यहाँ पर फाइंड आउट करेंगे। ये जो द्रव्यमान इस पर लटका हुआ है जिसके कारण से इस डोरी के अंदर तनाव उत्पन्न होता है उसकी वैल्यू हम फाइंड आउट करेंगे। साथ में ये जो घिरनी जिस डोरी से लटकी हुई है उसका भी हम तनाव फाइंड आउट करेंगे। हमने जो डोरी ली है जो डोरी ली है वो किस प्रकार की डोरी ली है वो समझ लेंगे। द्रव्यमानहीन डोरी ली है, अर्थात डोरी का द्रव्यमान हम यहाँ पर लेकर नहीं चलेंगे। अवितन्य डोरी ली है, इसका मतलब जब इनके ऊपर द्रव्यमान हमने लटकाया तो इसकी लंबाई में कोई वृद्धि नहीं होनी चाहिए। एक समान मोटाई वाली हमने डोरी ली है, हर जगह से इसकी मोटाई समान है, द्रव्यमानहीन डोरी है दोस्तों। अब यहां पर हम चलते हैं दोस्तों, इस डायग्राम को कंप्लीट करते हैं, थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। ये जो आप व्यवस्था देख रहे हैं ये हमारे पास में है घिरनी, इसे हम घिरनी कह रहे हैं। ये हमारे पास में दृढ़ आधार है। इस डोरी के अंदर तनाव उत्पन्न होगा, जैसे इस तनाव को हम टी टू से कह दें, यहाँ पर जो तनाव उत्पन्न हो रहा है वो टी वन। एक ही डोरी यदि है तो उसमें तनाव समान रहेगा, यहां से लेकर यहां तक ये एक ही डोरी है दोस्तों, यहां तक तो इस पूरी डोरी के अंदर तनाव सेम रहेगा। यहां पर टी वन लिया तो यहां पर भी तनाव टी वन ही रहेगा दोस्तों। अब हम फ्री बॉडी डायग्राम की बात करेंगे। सबसे पहले एम वन पर लगने वाले बलों की व्याख्या करते हैं। तो टी वन तो ऊपर की ओर लग रहा है, जो तनाव है वो हमेशा पिंड से जो रस्सी जुड़ी हुई है उससे दूर की ओर ही काम करता है, तो टी वन सदैव ऊपर की ओर, इससे भी इधर दूर की ओर। यदि इस घिरनी से ये जो डोरी लटकी हुई है तो इसमें ये टी वन इस नीचे की ओर काम करेगा, इधर भी ये टी वन है वो नीचे की ओर काम करता है। इस पिंड एम वन के ऊपर लगने वाला जो गुरुत्वीय बल है या जो इसका भार है वो एम वन जी नीचे की ओर, इस पर भी नीचे की ओर एम टू जी नीचे की ओर काम करेगा दोस्तों। अब हम इनके लिए फ्री बॉडी डायग्राम की बात करेंगे। फ्री बॉडी डायग्राम के लिए हम ये कंसीडर कर लेते हैं कि यहाँ पर जो एम टू है वो एम वन से बड़ा है, एम टू एम वन से बड़ा है। तत्पश्चात ये जो पिंड है, ये वाला जो पिंड है वो ए एक्सेलरेशन से नीचे की ओर, ए त्वरण से नीचे की ओर गति कर रहा है, तो ये वाला जो पिंड है वो ए त्वरण से ऊपर की ओर जाएगा। ये नीचे जाएगा तो ये दोस्तों ऊपर जाएगा। ये जो डोरी है वो इस घिरनी के ऊपर से होकर निकल रही है, ये घिरनी इस तरीके से घूमेगी दोस्तों। तो आप लोगों को ये जो व्यवस्था है वो समझ में आ गई होगी। इस व्यवस्था में हमने घिरनी जो घर्षणहीन है उससे दो पिंड लटकाए हैं जिनका द्रव्यमान भिन्न भिन्न है, एम वन एम टू द्रव्यमान है, एक ही डोरी की सहायता से लटकाया गया है। तो इस डोरी में उत्पन्न तनाव टी वन ज्ञात करना, इसके साथ में जो एक्सेलरेशन यहाँ पर क्रिएट हो रहा है उसकी वैल्यू भी हमें फाइंड आउट करनी है। तो सबसे पहले हम फ्री बॉडी डायग्राम यहाँ पर निर्मित करते हैं F B D. M one के लिए तो फ्री बॉडी डायग्राम क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ पर इसके लिए फ्री बॉडी डायग्राम M1 जो पिंड है उसके ऊपर लगने वाले बलों की हम यहाँ पर व्याख्या करते हैं। T1 बल काम कर रहा है ऊपर की ओर और M1G काम कर रहा है नीचे की ओर, और इस पिंड का जो एक्सेलरेशन है वो है A ऊपर की ओर, A एक्सेलरेशन है ऊपर की ओर। तो इस पिंड के लिए जो बल का समीकरण है वो क्या आ जाएगा, देखिए टोटल जो बल काम कर रहा है वो m1 इसका द्रव्यमान, A इसका एक्सेलरेशन, तो m1a लग रहा है जो कि किसके बराबर है, देखो ऊपर की ओर ये a एक्सेलरेशन से गति कर रहा है, इसका मतलब T1 जो ऊपर की ओर लग रहा है वो ज्यादा, नीचे की ओर जो बल लग रहा है माइनस में m1g हो जाएगा, क्योंकि ये नीचे की ओर लग रहा है इसलिए ये माइनस में लेंगे, T1 ऊपर की ओर ले रहे लग रहा है इसलिए प्लस में लेंगे। T1 को पहले लिखा, m1g को बाद में लिखा, उसके पीछे रीजन क्या है, क्योंकि ये जो पिंड है वो a एक्सेलरेशन से ऊपर जा रहा है, इसका मतलब ऊपर वाला बल बड़ा है, नीचे वाला बल छोटा है, तो T1 में से m1g घटा दिया जो कि m1a के इक्वल होगा, इसको हमने दे दिया इक्वेशन नंबर एक। फिर हम बात करेंगे जो हमारे पास में दूसरा पिंड है M2, M2 पर लगने वाले बलों के लिए, तो इधर तो काम कर रहा है T1, नीचे की ओर काम कर रहा है M2g, और ये वाला जो पिंड है वो भी A एक्सेलरेशन से नीचे की ओर गति कर रहा है। तो इसके लिए भी यदि आप बलों की इक्वेशन लिखें तो M2A, इस पर टोटल बल काम कर रहा है M2A जो कि नीचे की ओर काम कर रहा है, पूरे पिंड के ऊपर लगने वाला जो परिणामी बल है वो है M2A, तो परिणामी बल इन दोनों के अंतर के बराबर आएगा। M2g नीचे लग रहा है, T1 ऊपर लग रहा है, तो नीचे वाले बल में से ऊपर वाला बल घटा देंगे, क्योंकि नीचे वाला बल ज्यादा प्रभावी है, उसी वजह से ही ये ए एक्सेलरेशन से नीचे की ओर गति कर रहा है। M2g में से हम ए सॉरी T1 को घटा देंगे दोस्तों। तो यहां से हमारे पास में ये इक्वेशन आ गई, इसको हम दे देंगे समीकरण दो। अब समीकरण एक और दो की सहायता से ही हम यहां पर ए की वैल्यू फाइंड आउट कर लेंगे, T1 की वैल्यू फाइंड आउट कर लेंगे। जब हमारे को T2 की वैल्यू ज्ञात करनी हो तो इसके लिए भी हम फ्री बॉडी डायग्राम पुट करके इसकी भी वैल्यू फाइंड आउट कर लेंगे दोस्तों। तो पहले हम समीकरण एक और दो की सहायता से समीकरण एक प्लस दो से समीकरण एक और दो को हम जोड़ देंगे। तो इन दोनों को जब जोड़ेंगे तो इधर तो है m1a प्लस में इधर है m2a, m2a बराबर यहां पर आ गया T1 माइनस में m1g प्लस में है हमारे पास में m2g माइनस में T1। तो देखिए दोस्तों ये T1 plus में ये माइनस में कट जाएगा, यहाँ से A यहाँ से कॉमन आ गया, M1 plus में M2 बराबर, यहाँ से G हम कॉमन ले लेंगे, इधर हमारे पास में रह गया M2 minus से M1, ये G बाहर आ गया। यहाँ से पिंडों का जो एक्सेलरेशन है, पिंडों का त्वरण, पिंडों का त्वरण निकल कर आएगा A बराबर, इधर से ध्यान देंगे m2 minus m1 upon m1 plus m2 into में g, ये हमारे पास में एक्सेलरेशन आ चुका है। दोनों पिंड a एक्सेलरेशन से त्वरित गति कर रहे हैं, जिसकी वैल्यू हमारे पास में आ चुकी है a बराबर m2 minus m1 upon में m1 plus m2 into g के इक्वल। अब हमें यदि तनाव की वैल्यू फाइंड आउट करना चाहें तो यहां से हम तनाव भी निकाल सकते हैं समीकरण एक से। तो इसी समीकरण से आप देखेंगे T1 बराबर T1 बराबर हम पुट कर सकते हैं m1a प्लस में m1g, m1a plus m1g हम पुट कर सकते हैं दोस्तों। तो यहां पर आप वैल्यू पुट कर दीजिए a की, तो m1 a की वैल्यू हमारे पास में है m2 माइनस एम वन, ये वाली वैल्यू है, बट्टे में है m1 प्लस m2 इंटू में g प्लस में m1g। यहां से आप देखेंगे दोस्तों कि जो T1 है वो कितना आएगा, लघुत्तम हम ले लेते हैं यहां पर दोस्तों m1 प्लस एम टू, और इन सब में से हम कॉमन यहां पर ले लेंगे g, इसमें से भी g कॉमन आ रहा है, इसमें से भी g कॉमन आ रहा है। इधर इसको मल्टीप्लाई करेंगे m1 m2, m1 m2, इस इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस में m1 का स्क्वायर। अब देखिए दोस्तों जब ये वाला लघुत्तम ले लिया तो यहाँ पर बट्टे में m1 प्लस एम टू आ जाएगा, तो ऊपर भी गुणा करना पड़ेगा, तो इससे m1 गुणा हो जाएगा, तो प्लस में m1 का स्क्वायर प्लस में m1 m2। तो देखिए m1 m2 तो टू टाइम्स हो जाएगा, जबकि माइनस में m1 प्लस m1 से कैंसिल हो जाएगा। हमारे पास में जो डोरी में तनाव है वो यहां से आ जाएगा T1 बराबर T1 बराबर दो एम वन एम टू बट्टे में M one plus M two आ जाएगा दोस्तों। इसको आप देख लेंगे, समझ भी लेंगे कि ये हमारे पास में आगे डोरी में उत्पन्न तनाव दो M one M two upon में M one plus M two के इक्वल। यदि यहां पर मैं इस घिरनी से लटकी हुई जो डोरी है उसकी बात करूं तो घिरनी से लटकी हुई डोरी के अंदर जो तनाव उत्पन्न हो रहा है वो तो है T2। यहां से ही इसी डायग्राम से ही आप देखेंगे इसके ऊपर ऊपर की ओर तो लग रहा है T2 और इस घिरनी के ऊपर नीचे की ओर दो बल काम करें, T1 इधर और T1 ही इधर, तो ये T1 प्लस टी वन मतलब दो T1 के बराबर आ जाएगा। तो T1 की वैल्यू हमारे पास में है, तो टू टी वन के बराबर उसमें तनाव उत्पन्न होगा। कौन सी डोरी में? घिरनी जिस डोरी से लटकी हुई है उस डोरी के अंदर, इस डोरी में उत्पन्न तनाव का दुगुना तनाव होगा दोस्तों। तो ये थी हमारे पास में एक ऐसी व्यवस्था जिसमें किसी घिरनी से दो पिंड जुड़े हुए थे तथा जब वो एक पिंड का द्रव्यमान ज्यादा होता है तो वो त्वरित गति करता है, तो उस त्वरण की वैल्यू, डोरी में उत्पन्न तनाव की वैल्यू हमने यहाँ पर फाइंड आउट की। दोस्तों ऐसे ऐसे व्यवस्था के ऊपर डिपेंड न्यूमेरिकल क्वेश्चंस भी हमारे सामने आते हैं और उन न्यूमेरिकल क्वेश्चंस को कैसे सोल्व करते हैं वो भी मैं आपको थोड़ा सा बताता हूं। यहाँ पर आप लोगों को इस तरीके से दिया हुआ होता है, सीधा आपको इन पिंडों का द्रव्यमान दे देते हैं और आपको वैल्यू पूछी जाती है कि ये जो एक्सेलरेशन है इस पिंडों में, इस व्यवस्था में एक्सेलरेशन कितना होगा, तनाव कितना होगा। तो आप डायरेक्ट ये वाले फॉर्मूले यूज में लेंगे, एक्सेलरेशन ये वाला और तनाव ये वाला। जैसे मान लीजिए कि हमारे पास में कोई क्वेश्चन है और उस क्वेश्चन के अंदर उस क्वेश्चन के अंदर m1 तथा m2 की जो वैल्यू है वो हमारे को बता रखी है। जैसे 8 किलोग्राम और 12 किलोग्राम का पिंड है, 8 किलोग्राम और 12 किलोग्राम के ये दोनों पिंड हैं, तब हमारे पास में जो डोरी है उसमें तनाव कितना होगा। साथ में हमारे को यह भी पूछा जा सकता है डोरी में तनाव, साथ में उनका एक्सेलरेशन, पूरा जो निकाय है उसका एक्सेलरेशन क्या होगा। तो देखिए दोस्तों, हमारे को यदि एक इसी टाइप के क्वेश्चन में कि भाई घिरनी से दो पिंड जुड़े हुए हैं जिसमें से एक पिंड का जो द्रव्यमान है वो है 8 किलोग्राम, दूसरे पिंड का जो द्रव्यमान है वो है 12 किलोग्राम। तो आपको ये पूछ लें कि डोरी में उत्पन्न तनाव कितना है और उनका एक्सेलरेशन कितना है। तो तनाव का फॉर्मूला आपके पास में है, एक्सेलरेशन का फॉर्मूला आपके पास में है। एक्सेलरेशन का फॉर्मूला है M two minus M one upon M one plus M two into में जी। वैल्यू पुट कर दीजिए दोस्तों, वैल्यू पुट कर देंगे तो 12 माइनस आठ अपॉन में 12 प्लस आठ इंटू में 9.8 ले या 10 ले, आपकी क्वेश्चन में दिया हो तो 10 ले लें, अन्यथा 9.8 ले, बढ़िया रहेगा। तो यहां से चार बट्टे में 20 आ गया, इंटू में 10 आ गया, ये 5 का बट्टे में आ गया, तो 2 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर का एक्सेलरेशन आ जाएगा दोस्तों। ठीक उसी प्रकार से जो t है वो भी आप फाइंड आउट कर सकते हैं। T का जो फॉर्मूला है वो है दो गुणा में आठ गुणा में बारह बट्टे में आठ प्लस बारह। यहां से हमारे पास में क्या निकल कर आ रहा है, देखिए इससे एक बार तो इसको एज इट इज रहने देता हूं मैं, आठ गुणा बारह बट्टे में ये हो गया बीस, बीस हो गया, दो से दो कैंसिल हो गया, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे दोस्तों तो बारह को आठ से गुणा करेंगे तो 96 और दस का भाग लगा देंगे तो 9.6 न्यूटन इसका आंसर आ जाएगा दोस्तों। ये 9.6 है। तो इस तरीके के न्यूमेरिकल क्वेश्चंस भी इस प्रकार की व्यवस्था पर डिपेंड आ सकते हैं। मुझे उम्मीद है आप लोगों को ये वीडियो अच्छे समझ में आया होगा। धन्यवाद दोस्तों।